नमस्कार दोस्तों, आप सबका signal and system lecture series में बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आउटपुट रिस्पॉन्स अगर आप फाइंड आउट करना चाहते हो और आपका सिस्टम का input signal discrete time signal है, तो दोस्तों आउटपुट रिस्पॉन्स फाइंड आउट करने के लिए एक Tabular Method है, उसी Tabular Method को यहाँ एक्सप्लेन करेंगे। मान लीजिए एफ ऑफ एन आपका इनपुट Discrete Time Signal है जो सैंपल्स आपके अवेलेबल हैं। यहाँ पे एन इक्वल टू जीरो पे वन स्ट्रेंथ है, एन इक्वल टू वन पे टू, एन इक्वल टू थ्री पे थ्री स्ट्रेंथ है, n equal to zero one two three, n equal to three पे फोर है। सिमिलरली एच ऑफ एन दोस्तों इम्पल्स रिस्पॉन्स ऑफ सिस्टम है जो कि सैंपल्स में अवेलेबल है। तो दोस्तों आपको अगर Tabular Method से आउटपुट रिस्पॉन्स फाइंड आउट करना हो तो आप क्या करेंगे, आप एफ ऑफ एन जो है उसको आप यहाँ लिख लीजिए। एफ ऑफ एन का पहला सैंपल वन है, दूसरा आपका टू है, तीसरी वैल्यू आपकी थ्री है और यहाँ पे आपकी वैल्यू फोर है। ठीक है, ये आपने लिखा है एफ ऑफ एन को। फिर दोस्तों जो आपका एच ऑफ एन है उन सैंपल वैल्यूज़ को आप यहाँ लिख लीजिए horizontally on the top side. तो पहला है आपका फाइव, फिर है आपका सिक्स, फिर आपका सेवन है और फिर आपका एट है। तो दोस्तों इस तरीके से आप एफ ऑफ एन को वर्टिकली और एच ऑफ एन को horizontally on the top side लिख लें। फिर इसके बाद ये जो एलिमेंट है वन, इसका इसके साथ प्रोडक्ट लिखें, वन फाइव जा फाइव, वन सिक्स जा सिक्स, वन सेवन जा सेवन, वन एट जा एट। ये आपकी फर्स्ट रो कंप्लीट हो चुकी है। फिर दोस्तों सेकंड रो के लिए यहाँ पे जो सेकंड एलिमेंट है टू, इसका इनके साथ प्रोडक्ट इसके नीचे लिखें। जैसे टू फाइव जा टेन होगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व होगा, टू सेवन जा फोर्टीन होगा और टू एट जा सिक्सटीन होगा। सिमिलरली थ्री के लिए अब लिखेंगे तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन होगा, थ्री सिक्स जा एटीन होगा और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन होगा और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर होगा। सिमिलरली अब लास्ट जो एलिमेंट है फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी होगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर होगा, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट एंड फोर एट जा थर्टी टू। तो दोस्तों यहाँ तक आप करने के बाद आप क्या करेंगे, इसको आप डायगोनल एलिमेंट्स में सेपरेट कर देंगे। सबसे पहले आप ये बनाएंगे, यानी ये आपका एक डायगोनल है जिसमें सिर्फ फाइव है। फिर दूसरे डायगोनल्स में आपके दो सैंपल्स आने चाहिए, ये आपका सिक्स और टेन आ गया। तीसरे डायगोनल में आपके तीन सैंपल आने चाहिए, फिर दोस्तों फोर्थ जो आपका डायगोनल होगा उसमें आपके चार सैंपल आने चाहिए। सिमिलरली जो फिफ्थ होगा अब ये रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगा, अब इसमें तीन आएंगे, फिर दोस्तों इसमें दो आएंगे और लास्ट में आपका ये बचेगा। अब दोस्तों जितने डायगोनल में सैंपल्स हैं उन सभी सैंपल्स को आप ऐड करके लिख दें। तो जो पहला डायगोनल है आपका ये, इसमें क्या है, सिर्फ फाइव है, राइट। दूसरे डायगोनल में सिक्स, टेन प्लस सिक्स कितना बना, सिक्सटीन। तीसरा जो डायगोनल है दोस्तों वो fifteen plus twelve that is twenty nine, और ट्वेंटी नाइन प्लस सेवन कितना होगा, थर्टी फोर। फिर दोस्तों फोर्थ जो ये था twenty plus eighteen plus fourteen plus eight, तो इसको आप कैल्सी से भी सोल्व कर सकते हैं। ये बनेगा आपका twenty plus eighteen plus fourteen plus eight, ये वैल्यू बनेगी आपकी सिक्सटी। फिर दोस्तों इसके बाद इसका एडिशन करिए, twenty four plus twenty one plus sixteen, twenty four plus twenty one plus sixteen, ये वैल्यू बनी आपकी सिक्सटी वन। फिर दोस्तों ट्वेंटी एट प्लस ट्वेंटी फोर कर लीजिए, ट्वेंटी एट प्लस ट्वेंटी फोर, यहाँ वैल्यू बनी आपकी फिफ्टी टू और लास्ट में जो है दोस्तों वो है आपका थर्टी टू। तो ये आपका आउटपुट रिस्पॉन्स है यानी वाई ऑफ एन। अब पॉइंट ये है दोस्तों कि एरो कहाँ पे लगेगा। आपने देखा कि एफ ऑफ एन का जो फर्स्ट एलिमेंट है वो एन इक्वल टू जीरो पे अवेलेबल है क्योंकि यहाँ पे एरो लगा था। एच ऑफ एन का फर्स्ट एलिमेंट था, वहाँ भी एरो लगा था। तो दोस्तों ये भी एन इक्वल टू जीरो है, ये भी एन इक्वल टू जीरो है। तो दोस्तों इसमें क्या है, जो लोअर लिमिट्स होती है दोनों सैंपल्स की लोअर लिमिट्स को हम ऐड करा देते हैं और वहीं पे हमारा एरो जाएगा। तो ये आपका zero plus zero again equal to zero, it means यहाँ पे आपका एरो लगेगा। फिर दोस्तों यहाँ आपका n इक्वल टू वन पे सैंपल वैल्यू है, ये n इक्वल टू टू पे, n इक्वल टू थ्री पे, n इक्वल टू फोर पे, n इक्वल टू फाइव पे, n इक्वल टू सिक्स पे। अब पॉइंट ये है कि जो आपका आउटपुट रिस्पॉन्स होगा उसमें टोटल नंबर ऑफ सैंपल्स कितने होंगे। तो आप हमेशा ध्यान रखें, अगर आपका input signal F of N है उसमें आपके एन नंबर ऑफ सैंपल्स हैं और जो आपका सिस्टम इम्पल्स रिस्पॉन्स है अगर उसमें एम नंबर ऑफ सैंपल्स हैं तो ऑलवेज जो आपका आउटपुट रिस्पॉन्स होगा y ऑफ एन, उसमें कितने सैंपल्स होंगे वो आप इस तरीके से हमेशा याद रखें, n plus m minus one. यहाँ से देख लीजिए दोस्तों, गिवन प्रॉब्लम में f ऑफ एन के 4 नंबर ऑफ सैंपल्स थे, यानी n की वैल्यू आपकी 4 थी। फिर दोस्तों h ऑफ एन जो सिस्टम रिस्पॉन्स था, इंपल्स रिस्पॉन्स, उसमें भी आपके 4 सैंपल्स अवेलेबल थे। तो दोस्तों जब ये इन वैल्यूज़ को पुट करेंगे, that is 4 plus 4 minus 1 which is equal to 7। इन सैंपल्स को काउंट कर लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7। इट मीन्स जो आपके आउटपुट सैंपल्स होंगे वो इनपुट सैंपल्स के एडिशंस के बाद 1 सब्ट्रैक्ट होगा, वो वैल्यू आपकी आउटपुट सैंपल्स की होगी। तो दोस्तों ये मेथड आपका काफ़ी कन्वीनियंट मेथड है। अगर यूनिवर्सिटी एग्जाम में कॉन्वोल्यूशन मेथड्स की वजह से आपको आउटपुट रिस्पॉन्स निकालना हो तो आप इस मेथड को यूज़ नहीं करेंगे। इससे प्रीवियस वीडियो में जो मेथड्स हमने यूज़ किया उस फार्मूले को यूज़ करके रिस्पॉन्स निकालेंगे। लेकिन दोस्तों अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इस टाइप के क्वेश्चंस हैं और आपको आउटपुट रिस्पॉन्स पूछा है तो आप Tabular Methods का यूज़ करके, अ, क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हो। और अगर कन्वोल्यूशन मेथड्स में आप क्वेश्चन सोल्व करते हो और आपको ये अगर कंफ्यूजन है कि आपका क्वेश्चन ठीक है या गलत है, तो उस आपके आंसर की जस्टिफिकेशन के लिए आप Tabular Method से फटाफट आपका आउटपुट रिस्पॉन्स निकाल के उस आंसर को वेरीफाई कर सकते हो। So this is all about tabular methods of finding convolutions. दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में कॉन्वोल्यूशंस की डिफरेंट प्रॉपर्टीज को इन डिटेल एक्सप्लेन करेंगे। Thank you so much for watching this video.